आप सभी को ज्योतिषाचार्य Dr. Jyoti Vardhan Sahni का सादर नमस्कार। विश्व के सबसे प्राचीनतम सांस्कृतिक सनातन धर्म के जितने भी नियम हैं, आज तक हमारे वेद पुराण में कोई भी कमी कोई भी व्यक्ति निकाल नहीं सका है। किसी में कोई परिवर्तन किया जाए ऐसी कभी नौबत नहीं आई है। किसी ने उंगली उठाई हो ऐसी कभी नौबत नहीं आई है। और विक्रमी संवत 2078 अब शुरू हो रहा है, तो आप देखिए जो विक्रमी संवत शुरू किया गया उन्हीं वेदों के आधार पे एक चैत्र मास नाम दिया गया पहले महीने को, जो अंग्रेजी के हिसाब से देखें तो लगभग अप्रैल में आता है। आप देखिए बसंत पंचमी के बाद जैसे ही होली बीतती है तो पतझड़ शुरू हो जाता है, नए पत्तियां आने लग जाती हैं पेड़ों में। तो एक जो उमंग है, नया जीवन है, वो एक नए वर्ष का द्योतक है। इसलिए हम लोग यहाँ से इसको रखते हैं चैत्र मास से। और सबसे बड़ी बात ये कि हमारा जो नियम है वो उसमें तिथि परिवर्तन सूर्योदय से होता है, ना कि रात के 12 बजे से। तो अंग्रेजी तिथि में जब 12 बजता है 31 दिसंबर को, तो बारह बज के एक मिनट पे कहते हैं आप हैप्पी न्यू ईयर। लेकिन भारतीय पद्धति में जब सूर्योदय होता है तो 13 अप्रैल को सूर्योदय के बाद वहाँ से हमारा नववर्ष संवत शुरू होता है। आधी रात को किसी की ज़िंदगी कैसे परिवर्तन हो सकती है, जब सूर्य जिसके बिना एक दिन भी जो आदमी व्यतीत नहीं कर सकता है, जो पूरे दुनिया को ऊर्जा देता है, वहाँ से उसको जीवन का द्योतक माना गया है। और जैसे ही सूर्योदय होता है वहाँ से तिथि भी बदलती है और नए वर्ष का, नई संवत का प्रारंभ होता है। और संवत को भी इतने अलग-अलग तरह से देखा गया, जैसे 12 महीने अंग्रेजी के हैं ऐसे हमारे भी हैं। तो चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़ ऐसे करके 12 महीने हैं। लेकिन आप देखिए जो एक तरह से भारतीय जो एक बड़ा क्षेत्र था, अब तो थोड़ा छोटा रह गया है भारत, लेकिन जो प्राकृतिक इसको एक संपदा मिली हुई है, पत्तियां नए आना, फिर अलग-अलग फल आना, फिर आम आना, तो वो एक परिवर्तन व्यक्ति को ही लगता है कि मेरी ज़िंदगी में कुछ नया हो रहा है, नई उमंग आ रही है। आप दिसंबर में ये बात ऐसे देखते हैं जैसे छुट्टियां भी हो जाती हैं, ज़्यादा ठंड पड़ जाती है, सब लोग घरों में दुबक जाते हैं, कोई उत्साह एक दिन का मनाने से नहीं है मतलब उसका। और जैसे ही हम यहाँ प्रारंभ करते हैं, हम शक्ति की उपासना करते हैं देवी माँ की, और उसको नवरात्रि एक नाम दिया गया है, जहाँ से नौवें दिन हम इस धरती के पूजनीय भगवान राम के जन्म उत्सव को मनाते हैं और ऐसा मानते हैं कि पूरा वर्ष ही हमारा कल्याण होगा जब हम शक्ति की उपासना कर लेंगे। तो शक्ति भी मिल जाती है, कृपा भी मिल जाती है, और एक जो जलवायु है उसका एक समागम हम सही मायने में कर पाते हैं। और इसी तरह से जो इस वर्ष का अंत भी होता है उसमें भी आप देखेंगे कि कैसे जो महीने हैं वहाँ पे विवाह भी उसको नहीं करते हैं, उन महीनों को नहीं माना जाता है। और यहाँ से शादियाँ भी अभी जैसी नवरात्रि ख़त्म होंगे 22 तारीख से शुरू हो जाएंगी, तो आप ये वर्ष हंसते खेलते मनाइए। और जो भी व्यक्ति कितना भी वो अपना अंग्रेजी कैलेंडर लगाता हो, देखता हो, डेट बोलता हो, कार्रवाई करता हो, लेकिन आप देखिए भारतीय जो सिस्टम है फाइनेंस का, आर्थिक रूप से भी 1 अप्रैल से नया साल माना गया है, क्योंकि हर वर्ष अप्रैल में ही संवत शुरू होता है, चैत्र शुरू होता है। तो आपको इस चैत्र की बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन धान्य से परिपूर्ण रहें आप, पूरा स्वस्थ रहें। और 1 अप्रैल से अभी जो 45 से 60 वर्ष की आयु के वैक्सीनेशन भी शुरू हो गए हैं। तो अप्रैल का मतलब अंग्रेजी तिथि से मत देखिए, ये चैत्र महीना है जो आपके जीवन में खुशियां लेके आ रहा है, इसका महत्व समझिए। और मैं आपको शुभकामनाएं देता हूं। विद्या के लिए भी आप देखते हैं स्कूलों कॉलेजों का जो सेशन है वो अप्रैल के बाद वहीं से शुरू हो पाता है, मई जून जुलाई से। तो यही हमारे जीवन में उमंग लाता है, चाहे शिक्षा का क्षेत्र हो, चाहे आर्थिक क्षेत्र हो, चाहे स्वास्थ्य का क्षेत्र हो, और आपके जीवन में खुशहाली रहे, ऐसी मैं कामना करता हूँ। Santvani Channel का बहुत बहुत धन्यवाद।
आप हमारे Santvani Channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, bell icon पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि हमारी किसी भी वीडियो की सूचना सबसे पहले आपको मिले।
संतवाणी।